Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Teams and यहाँ पर वुमेंस चैंपियंस लीग का एक मैच हो रहा है Bayern Munich versus Arsenal women's के बीच तीन घंटे चौवालीस मिनट के बाद और सवा ग्यारह बजे। और बता दूं कि काफ़ी दो तीन दिन से वीडियो नहीं आ रही थी, मैंने आपको बताया था आईपीएल के चलते और कुछ अपने पर्सनल वर्क के चलते, मतलब अभी पीछे भी मैंने एक हफ़्ता बहुत रे, रेयर टीम दी थी और अभी दो तीन दिन से तो टीम भी नहीं दी। एक एक नाइनटीन मार्च को दी थी, बीस मार्च को कल भी नहीं दी, नहीं बीस मार्च को नहीं दी थी, नाइनटीन मार्च को टीम दी थी, तो वो थोड़ा पंगा था। लेकिन अब रेगुलर टीम आएगी, ठीक है, कंटिन्यू विद वीडियोस, क्योंकि अब आईपीएल बिल्कुल ऑन the way है। तो सबसे पहले बात करें, ये मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जिसने नहीं जुड़ना उसको कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, और जो जुड़ना चाहते हैं उनके लिए लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। बढ़ते हैं आगे। सो बात करें इस मैच की, देखो आप लोगों के कंटिन्यू मैसेज आ रहे थे तो उनका रिप्लाई मैं नहीं दे पा रहा हूँ, रिगार्डिंग प्राइम ज्वाइनिंग, रिगार्डिंग पता नहीं मैंने पढ़े भी नहीं कहीं, मतलब कुछ पूछ रहे थे इन्फो तो मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। बाकी अभी सिर्फ वीडियो की बात करते हैं तो देखो टीम क्रिएट है, ऑलरेडी क्रिएटेड है, लेकिन चलते हैं कुछ इनके बारे में इन्फो की ओर। तो देखो बेयर्न म्यूनिख और आर्सेनल दोनों अपने अव्वल दर्जे की टीम है। बेयर्न म्यूनिख जो टीम है वो बुंडेसलीगा लीग में खेलती है और आर्सेनल वुमेन जो टीम है वो प्रीमियर लीग की टीम है। तो एक तरह दूर दूर तक इनका मतलब वो नहीं है, क्या बोलते हैं, मेल। तो जैसे कि इन दोनों टीम्स के बीच पहली बार तो मैच हो नहीं रहा, क्योंकि ये वुमेन लीग है तो टीम्स काफ़ी कम है, तो मैच चलते ही रहते हैं। तो जिसके चलते आप टू थ्री टेन मेंबर या फोर मेंबर कॉन्टेस्ट भी खेलोगे तो दिक्कत नहीं है, क्योंकि लोगों को इतना ज़्यादा इन्फो मिल नहीं पाता। मैं ये नहीं कह रहा कि आपसे कोई जीत नहीं पाएगा, जीतने वाले तो जीतेंगे ही, इतना मैं नहीं कह रहा कि बाकियों में दिमाग नहीं है भाई, हमसे भी ज़्यादा मैं वो नहीं बोल रहा। एंड बात करें यहाँ पर कैप्टन सजेशंस और की प्लेयर की, अब आएगा मेन मज़ा। यहाँ पे फाड़नी है भाई ओपन एंड की, क्योंकि ये जो प्लेयर है ना इनमें से बहुत मेन चक्कर है, या यहाँ पर सबसे मेन काम है। ये जो आप ये जो देख रहे हैं ना, जितने भी प्लेयर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ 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 जो प्लेयर हैं, इनमें से जो आपने मिनिमम छः लेनी है। तो सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट प्लेयर की, केबल। ये प्लेयर पहले तो है भाई बेयर्न म्यूनिख की और सबसे ज़्यादा गोल करने वाली स्ट्राइकर, कंटिन्यू खेलती है। इंटरनेशनल लेवल की जहाँ तक बात की जाए तो काफ़ी टाइम से international level women match cover नहीं किया, क्योंकि हुए ही नहीं। तो डोमेस्टिक लेवल की अगर बात की जाए तो डोमेस्टिक लेवल के हर महीने में एक आध या दो बार होते ही होते हैं, जिस कारण इन्फॉर्मेशन काफ़ी है मेरे पास। तो इसलिए केबल एक कंटिन्यू गोल करने वाली वुमेन है। और वहीं दूसरी स्ट्राइकर जो है बेयर्न म्यूनिख की वो है स्कलर, और वो भी भाई कंटिन्यू गोल तो नहीं करती, लेकिन इतना कह दूँ असिस्ट में बहुत दम है। मतलब अगर केबल अगर दो गोल कर सकती है तो वो दो असिस्ट भी कर सकती है, अगर वो तीन गोल कर सकती है तो एक गोल ये भी कर सकती है। मतलब ये उससे, मतलब इसका मुकाबला इससे तो नहीं है, लेकिन एक ही टीम की है तो चक्कर थोड़ा बढ़िया है, अच्छा खेल लेती है, तो इसलिए वाइस कैप्टन की ये भी ऑप्शन अच्छी है। और एस लोहमैन, ये है तगड़ी की प्लेयर आज के मैच की, तगड़ी की प्लेयर है, इसको लोग छोड़ेंगे। अब सुन लो मेरे से, एस लोहमैन, जो आपने टाइटल भी देखा होगा, मैंने टाइटल में लिखा है कि इन दो प्लेयरों को छोड़ने की गलती मत करना, टाइटल थंबनेल देख लिया होगा। वो क्यों लिखा है, सिर्फ इस प्लेयर के चलते, क्योंकि लोहमैन एक ऐसी प्लेयर है जो लोग छोड़ेंगे और हारेंगे। और ग्रैंड लीग वालों सुन लो, अगर आप जीएल खेल रहे हो, मैं फिर बता रहा हूँ, तो उसके अंदर एस लोहमैन को कैप्टन या फिर एज अ वाइस कैप्टन का कॉम्बिनेशन जरूर बनाना, क्योंकि वुमेन लीग के अंदर हमारा पहले भी एक बंदा ग्रैंड लीग जीता था। आप TELEGRAM CHANNEL पे जाके ऊपर देख सकते हैं, मैंने पिन भी किया हुआ है, ठीक है। तो वुमेन लीग नहीं, वुमेन में भी जीतते रहते हैं, लेकिन वुमेन लीग ईजी है मैन मैच से, ठीक है। और मगुल की बात करें, मगुल है सेफ प्लेयर, तो मतलब इसका क्या है कि अगर आप इसको छोड़ोगे तो हारोगे, ठीक है। और स्टैनवे, स्टैनवे का चक्कर क्या है, ये पेनल्टी लेती है, बट क्या है कि आज मेरी पेनल्टी टेकर छूटेगी किस चक्कर में, लो मैन के चक्कर में, तो ये थोड़ा दिक्कत सा है, मतलब दिक्कत तो है मैच में, क्योंकि थोड़ी बहुत ही, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि अब ये पांच प्लेयर है, पांचों को लेना तो इम्पॉसिबल है भाई, क्योंकि पाँच कहाँ से उठा लोगे आप, और इसलिए भाई मैं स्टैनवे छोड़ूंगा, बट है प्लेयर अच्छी, इसलिए मैंने नाम दिया स्पेशली। एंड फूड की बात करें, सी फूड एंड ब्लैकस्टेनियस, ये दोनों प्लेयर हैं स्ट्राइकर, और दोनों में से लोगे एक, ठीक है। मैंने पहले ही बोला था आठ में से दो छः लेनी है, जिसमें से ब्लैकस्टेनियस अगर खेलती है तो मैं ब्लैकस्टेनियस लूँगा, नहीं खेलती तो डायरेक्ट फूड को लूँगा। तो ये बात आप समझ जाइए, क्योंकि ब्लैकस्टेनियस का गोल रेशियो अच्छा है और सी फूड का assist plus goal ratio average है, इसलिए मैं थोड़ा दोनों को लेकर चिंतित था। एंड मैडिमा, ये अच्छा कि ये मिडफील्डिंग जोन में है तो इसको तो हर बंदा लेगा। और बात रही इंजरी की, तो देखो वुमेन लीग है, इंजरी अप एंड डाउन होती रहती है, तो इसलिए कोई खास मेरे पास इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग इंजरी आई नहीं जो बड़ी प्लेयर्स हैं, क्योंकि जो छोटी प्लेयर्स हैं वो तो चलो चलती रहती है इंजरी, लेकिन बड़ी प्लेयर के रिगार्डिंग कोई ऐसी इंजरी नहीं आई, तो सभी मैंने स्लैश डाल दिया। आगे से अगर बात करें तो बेयर्न म्यूनिख के विनिंग चांसेस की, तो पैंसठ परसेंट, ये होम अवे को मत देखना, सिर्फ आप परसेंटेज देखो, होम अवे का कुछ नहीं होता भाई। जिस जो टीम तगड़ी होगी वो अवे में भी जीत जाएगी, जो टीम जो टीम बकवास होगी वो होम में भी हारेगी, तो ये अपने मन में डाल के चलो, ठीक है। वो तो होम अवे लिखना मेरा काम है, लेकिन मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ। और पैंतीस परसेंट विनिंग चांसेस है आर्सेनल के, तो ये पैंतीस को हल्के में मत लेना। अगर आप सोच रहे हो कि आर्सेनल बिल्कुल बेकार टीम है, then you are wrong, क्योंकि बेयर्न म्यूनिख अपने लास्ट के मैच तीन मैच देखोगे तो दस दस ग्यारह गोल होंगे, और आर्सेनल के लास्ट गोल देखो, लास्ट तीन मैच देखोगे तो आठ गोल उनके भी होंगे, और जीत तीनों में है, मतलब three out of three winning चल रही है इनकी लास्ट तीन मैचेस में। और आगे से अगर बात करें मतलब इनके गोल चांस की, तो देखो बेयर्न म्यूनिख के चार गोल मैक्स थे, मैक्स तो मैक्स तो मत देखो आप, मिनिमम देखो, मीन हमेशा मिनिमम देखते हैं, तो मिनिमम गोल तीन मान के चलो, तीन या दो मान के चलो, तब भी आपको दिक्कत ना हो। और आर्सेनल के मैक्सिमम गोल आप मान के चलो दो और मिनिमम एक, मतलब मतलब क्लीन शीट के चांसेस कम है, मेरा डायरेक्ट कहने का मतलब ये है, ठीक है। आगे से बात करें इस मैच की, तो टीम क्रिएट है, सिर्फ आपको समझाना है और कुछ नहीं है, ठीक है। चलो तो सबसे पहले ना बात करते हैं स्ट्राइकिंग से, क्योंकि स्ट्राइकिंग से बात करते हैं तो ईजी रहता है। तो यहाँ पर है स्कलर, देखो स्कलर का क्या है, सिलेक्शन है कम दिखने में <laughs> क्योंकि होगी सबकी टीम में। और चक्कर क्या है कि लोग क्यों, आपको पता है लोग क्यों छोड़ रहे हैं, मैं आपको एक बताता हूँ। एक प्लेयर के चक्कर में जिसका नाम है मैनम, और मैनम है बहुत खतरनाक प्लेयर। अब आप बोलोगे भाई तुमने उसका नाम क्यों नहीं दिया, तो देखो नाम इसलिए नहीं दिया क्योंकि इस प्लेयर को मैं ले ही नहीं सकता। अब मैं किसके बदले लूँगा? अगर आप सोचो कि मैं फूड को छोड़ के मैनम लूँगा तो भी मैं ये नहीं करूँगा, अगर आप सोच सोच रहे हो कि मैं स्कलर को छोड़ूंगा तो भी नहीं, ठीक है। तो इसलिए मेरी नज़र में स्कलर ही है। और केबल, सबसे मोस्ट गोल करने वाली प्लेयर जिसका नाम मैं दे चुका हूँ, ठीक है। और बंडसलीगा लीग एक बड़ी टीम, बंडा बंडसलीगा लीग के अंदर बेयर्न म्यूनिख एक बड़ी टीम है, भले आप मेन मैच देख लो या वुमेन मैच। और फूड की बात करें तो सी फूड मैं ज़रूर लूँगा, मतलब मैं इसको ड्रॉप आउट नहीं करने वाला। ब्लैकस्टेनियस खेलेगी सिर्फ तब तब ड्रॉप करूँगा अगर ब्लैकस्टेनियस खेलेगी, अगर ब्लैकस्टेनियस नहीं खेलेगी तो मेरी टीम में फूड रहेगी। आगे से अगर बात करें स्टैनवे, पेनल्टी टेकर है, दिक्कत है, अच्छी प्लेयर है, ज़बरदस्त खेलती है। और डॉलमैन की बात करें तो डॉलमैन को भी लेना चाहता था, लेकिन डॉलमैन की जगह मगुल लिया। मगुल की सिलेक्शन दिखने में कम है, लेकिन ये होगी सबकी टीम में। मैंने आपको जैसे कि पहले भी बताया, सिलेक्शन के बेस पे मत जाना, ये दिखने में छः परसेंट है, पता नहीं कौन छोड़ेगा भाई मगुल जैसी प्लेयर को। मैं तो नहीं छोड़ने से, मैं तो नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि मैं तो डॉलमैन भी नहीं छोड़, मैंने डॉलमैन भी छोड़ दी, स्टैनवे भी छोड़ दी। किस चक्कर में? मगुल और लोमैन के चक्कर में। और ये दोनों प्लेयर का ही नाम जो मैंने थंबनेल में दिया था वो यही है कि अगर इन दोनों प्लेयर को छोड़ोगे तो हारोगे, जो मैंने लिखा है। लेकिन भगवान करे ये ना चले, भले ही देखो डॉलमैन कुछ एक आधी असिस्ट करेगी चलेगा, स्टैनवे अगर गोल करेगी ना तो दिक्कत आएगी, इसलिए मैं थोड़ा उसको लेके थोड़ा प्रॉब्लम में हूँ। बट क्या हुआ, मैनेज करना है, क्योंकि रिस्क नहीं लोगे तो हारोगे। और मेडिमा की बात करें, यहाँ पर है मेडिमा, मेडिमा खेलेगी तो भाई ज़रूर लेंगे, नहीं खेलेगी तो लोग सोच रहे थे कि मैं लिटल लूँगा, लेकिन मैं ये नहीं करने वाला। मेरे को लिटल पसंद नहीं है भाई, क्योंकि मैं तो मैं प्रेफर करूँगा लिटल की जगह ये बी मैट को अगर खेलेगी। और एल विलियमसन पहले शुरू से डिफेंडर रही है, आज मिडफील्डिंग में देख के मुझे भी थोड़ा वो अजीब सा लग रहा है, क्योंकि ये करती तो मिडफील्डिंग थी, लेकिन आज इन्होंने मिडफील्डिंग में डाल दिया, तो मुझे डाउट है कि ये लोग बी मैट को नहीं खिलाएंगे, इस चक्कर में थोड़ा डाउट है। आगे से अगर बात करें सिमन की, देखिए सिमन और एमरोल ये दोनों हैं मेन प्लेयर, दोनों मेन प्लेयर हैं। एमरोल को भी आप ड्रॉप नहीं कर सकते, सिमन को भी नहीं, जी क्विन को ड्रॉप कर सकते हो। अब इसकी जगह अगर आप कोई और प्लेयर लेना चाहते हैं, भले ही वो आर्सेनल की हो, भले ही वो बेयर्न म्यूनिख की हो, तो वो आप बदल सकते हैं, ठीक है। बट मैं नहीं बदलूंगा क्योंकि मैं सेफ जा रहा हूँ ग्विन के साथ। आगे से अगर बात करें, यहाँ पर है जिंक्स बर्गर, तो यहाँ पर मैनुअला जिंक्स बर्गर को यहाँ पर लूँगा। जिंक्स बर्गर एक नॉर्मल प्लेयर है, हालांकि गोल सेविंग रेशियो इतना खास नहीं है, लेकिन अपन लोग हम इन्हें छोड़ नहीं सकते, ठीक है। और आगे से अगर बात करें, दो मिनट, कैप्टन की सबसे मेन, तो मेरी जो कैप्टन है वो है बल, वाइस कैप्टन दो ऑप्शन है, सुन लो अब। देखो लोग भले जिसको मर्जी रखें, मेरी दो ऑप्शन है, एक स्कलर, ठीक है, ये हो गई आपकी हेड टू हेड या थ्री मेंबर में चलने वाली टीम, अगर फोर मेंबर खेलनी है तो लो मैन को रखना। ये अपनी आ जाती है थोड़ी अपग्रेड टीम, लाइक मिनी जीएल में भी आप इस टीम से जा सकते हो, क्योंकि लोहमैन एक रिस्की प्लेयर है, किसी की टीम में होगी नहीं, आपकी वाइस कैप्टन होगी, अगर चलेगी तो जीतोगे। इसलिए लोहमैन और एल्स कलर को लेके आप ज़रूर माइंड रखना, बैकअप टीम के साथ उतरना, एक टीम में स्कलर को रखना, सेकंड टीम में लोहमैन को वीसी रखना, और दोनों के साथ अच्छे कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना, जिस कारण आपको दिक्कत ना आए, मतलब आपको लॉस ना हो, समझ रहे हो ना, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।